तो मैंने जैसा कि पहले बोला था कि दूसरी सर्विस जो आई है उसके बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दूसरी सर्विस जहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि एक 10,000 का ट्रांजैक्शन पहले मैं कर चुका हूँ और जैसे ही दूसरा ट्रांजैक्शन करता हूँ 10,000 का और, तो यहाँ पे वही एक लिमिट सेट कर दिया गया है जो कि अभी आपको विंडो में दिखेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक पॉपअप स्क्रीन आ चुका है जिसमें एक लिमिट जो सेट किया गया है उसके अनुसार यहाँ पे लिखा हुआ है नेक्स्ट विड्रॉल जो है वो next withdrawal transaction can only be done after 3 hour। मतलब कि अगर मैं ये 10,000 का ट्रांजैक्शन करने के बाद फिर से 10,000 का ट्रांजैक्शन करना चाहता हूँ तो अब मैं 3 घंटे के बाद ही ये 10,000 का ट्रांजैक्शन कर सकता हूँ। मतलब ये एक तरह से लिमिट सेट कर दिया गया है। अगर किसी को ज़रूरत होगी 20,000 की तो 3 घंटे वेट थोड़ा ना करेगा, बैंक में चला जाएगा। तो ये है हमारा दूसरा अपडेट। अब आप इसी वीडियो पे इसी चैनल पे बने रहे, मैं जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आपको अपडेट देता रहूँगा।